हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का Agri Power JAIPUR के ऑनलाइन कोचिंग प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं शरद और आज हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं हमारा जो सिक्स्थ मॉक टेस्ट क्लास है, वो उसके अंदर हम जो इसके नेक्स्ट आगे के बीस जो ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं एंटोमोलॉजी के, हम उनको डिस्कस करने वाले हैं। डिस्कस करने से पहले देखिए स्टूडेंट्स, मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। ये जो हमारा आरपीएससी का जो डबल एओ का जो कोर्स है, जिसके अंदर आपको रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे, रिकॉर्डेड कोर्स है आपका मात्र इकतीस सौ रुपये में है, जिसके अंदर आपको टेस्ट सीरीज़ भी इसमें अवेलेबल है, ई नोट्स, जितना भी रिकॉर्डेड कंटेंट है वो आपको इसमें पूरा मिलेगा। तो डाउनलोड कीजिए एग्री पावर का जो ऐप है उसको डाउनलोड करेंगे, वहाँ पे आपको इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और उसके बाद में जो अभी आरपीएससी का जो एफएसओ का कोर्स है, देखिए एफएसओ की वैकेंसी अभी लेटेस्ट चल रही है, जिसके अंदर दो सौ वैकेंसी अभी आरपीएससी ने निकाली है। तो उसका भी जो कोर्स है देखिए ढाई ढाई हज़ार रुपये का है, जिसके अंदर आपको पूरा जो ई कंटेंट है, जिसके अंदर आपकी टेस्ट सीरीज़ है और जो भी आपके नोट्स है वो आपको इसमें अवेलेबल हो जाएंगे। और इसके बाद में जो हमारा दूसरा कोर्स है कृषि पर्यवेक्षक के लिए, Agriculture supervisor के लिए है। देखिए इसमें दो तरीके के कोर्स हैं, एक तो है लाइव बेस, जिसके अंदर आपको जो लाइव क्लासेस मिलेंगी डेली, और जिसके इसका जो प्राइस है इकतीस सौ रुपये है। और जो रिकॉर्डेड कोर्स है, ठीक है, इसके अंदर जो भी इसके अंदर सब्जेक्ट्स है वो सारे आपको पूरा रिकॉर्ड कंटेंट मिलेगा। इसका प्राइस है पंद्रह सौ रुपये। और टेस्ट सीरीज़ जो इसके अंदर है साथ साथ में आपको जितने भी टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल करवाई जाएगी। तो ये सारे के सारे जो कोर्स है Agri Power JAIPUR के जो एप्लीकेशन है वहाँ पर अवेलेबल है, तो आप उसको डाउनलोड कीजिए और जो कोर्स परचेस करना है वहाँ पर जाकर आप परचेस कर सकते हैं। उसी के साथ हम क्या करते हैं, आज ही क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पिछली क्लास में हमने क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे, उन्हीं को हम आगे बढ़ा रहे हैं। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है आज ही क्लास का, तो देखो वो है what is the scientific name of white grub. देखिए भाई वाइट ग्रब जो है ये एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वाइट ग्रब से अधिकतर जो क्वेश्चन पूछते हैं, तो देखो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि जो वाइट ग्रब है इसको क्या कहते हैं। देखिए हिंदी के अंदर हम बात करें तो वाइट ग्रब को कहते हैं सफ़ेद लट। ठीक है, वाइट ग्रब क्या होता है, सफ़ेद लट हम इसको कहते हैं। और सफ़ेद लट जो है वाइट ग्रब, इसका अटैक सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका अटैक कौन कौन सी क्रॉप में आता है। तो देखो वाइट ग्रब का जो मैक्सिमम अटैक है, राजस्थान की हम बात करें या नॉर्थ इंडिया की हम बात करें, तो इसका अटैक सबसे ज़्यादा देखा जाता है ग्राउंड नट के अंदर। ठीक है, ग्राउंड नट में इसका क्या होता है, सबसे ज़्यादा अटैक देखा जाता है। ठीक, ग्राउंड नट के बाद में हम बात करें किसकी, पर्ल मिलेट। ठीक है, पर्ल मिलेट हो गया, सोरगम हो गया एंड अदर वेजिटेबल क्रॉप्स और फील्ड क्रॉप्स। ठीक है, तो भाई देखो इसका अटैक जो होता है कई तरह की क्रॉप्स के अंदर देखा जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है क्या है कि ये एक तरीके का क्या है, पॉलीफेगस इंसेक्ट पेस्ट है।
ठीक है, ये क्या है, एक तरीके का पॉलीफेगस इंसेक्ट पेस्ट है। तो यहाँ पे आपको दो सारी दो चीजें, दो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। पहली बात तो सफेद लट जो है वो किन किन क्रॉप पर आता है, इसका अटैक देखो ग्राउंड नट पर आता है, पर्ल मिलेट, सोरगम, वेजिटेबल्स और जो दूसरी फील्ड क्रॉप्स है वहां पर इसका अटैक आता है। दूसरा ये है पॉलीफेगस है। अब देखो इसका साइंटिफिक नेम जो है हमको बताना है। तो भाई देखो साइंटिफिक नेम जो क्या होता है इसका, हमारे को जो ऑप्शन ए दिया हुआ है वो क्या है, होलोट्रिकिया सेराटा। क्या होलोट्रिकिया सेराटा व्हाइट ग्रब का साइंटिफिक नेम होता है क्या? जी हाँ बिल्कुल, होलोट्रिकिया जो सेराटा है ये भी क्या है, सफेद लट की ही एक स्पीशीज है, यानी कि व्हाइट ग्रब की ही एक स्पीशीज है। देखिए अब हम बात करते हैं होलोट्रिकिया सेराटा जो है वो कहाँ पर पाया जाता है सबसे ज्यादा स्टूडेंट्स, ये पाया जाता है साउथ इंडिया के अंदर। ठीक है, दक्षिण भारत में क्या होता है, इस स्पीशीज को ज्यादा देखा जाता है, ज्यादा नोट किया गया है। और इसका अटैक जो होता है वो कौन सी क्रॉप पर आता है, शुगर केन पर। तो आपसे ये भी एक प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो होलोट्रिकिया सेराटा है वो कौन सी क्रॉप पे सबसे ज्यादा देखा जाता है, तो शुगर केन पे देखा जाता है। और साउथ इंडिया में क्या होता है, इसका अटैक आता है। और नेक्स्ट हमारा जो ऑप्शन है वो क्या है, बी, होलोट्रिकिया कॉन्सेंगुइना। जी बिल्कुल, होलोट्रिकिया कॉन्सेंगुइना भी क्या है, व्हाइट ग्रब की ही स्पीशीज है। और इसका जो अटैक है मैक्सिमम कहाँ पर आता है भाई, नॉर्थ इंडिया में आता है। ठीक है, नॉर्थ इंडिया में आता है। तो हमने ये चीज तो देख ली कि ए और बी दोनों ही व्हाइट ग्रब की स्पीशीज है। तो हम और आगे चलते हैं, जिसमें सी क्या दिया हुआ है आपके पास में, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा। तो भाई हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा तो क्या नहीं हो सकता, इसका आंसर नहीं हो सकता। और आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो हमारे पास ऑप्शन है डी। देखिए डी के अंदर क्या है, बोथ ए एंड बी। अब देखो ए और बी क्या था, होलोट्रिकिया कॉन्सेंगुइना भी था और होलोट्रिकिया सेराटा भी था। तो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो कौन सा हो जाएगा भैया आपके पास में, डी आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो क्या होगा, डी हो जाएगा। तो यानी कि क्या होगा इसके अंदर, होलोट्रिकिया सेराटा और होलोट्रिकिया कॉन्सेंगुइना जो है ये दोनों ही स्पीशीज किसकी है आपके पास में, व्हाइट ग्रब की स्पीशीज है। ठीक है स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, staining of cotton lint is caused by which insect pest of cotton. भाई देखो ये भी एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कॉटन क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट फाइबर क्रॉप है और उसका जो इकोनॉमिकल पार्ट है, कॉटन की क्रॉप का जो इकोनॉमिकल पार्ट है वो क्या होता है भाई, उसकी बॉल होती है, यानी जिसमें से क्या निकलता है, कॉटन निकलता है, या क्या निकलता है जिसमें से लिंट निकलता है। ठीक है, अब देखो इस लिंट की क्वालिटी का, इसके लिंट, लिंट जो होता है यानी फाइबर जो होता है, इसकी फाइबर की क्वालिटी को खराब कौन सा इंसेक्ट करता है। तो देखो हम बात करते हैं किसकी, पहली बात जो है वो क्या है, पिंक बॉलवर्म। क्या पिंक बॉलवर्म क्या आ, क्या कर देगा, स्टेनिंग कर देगा क्या कॉटन के लिंट की। देखो ये चीज आपके दिमाग में होनी चाहिए कि कॉटन के फाइबर को मतलब दागिल, स्टेनिंग का मतलब क्या होता है, उस पर दाग लगा देना, यानी कि बिल्कुल व्हाइट नहीं रहता, फिर क्या होता है उसका कलर चेंज हो जाता है।
तो इसका जो राइट आंसर होगा देखिए स्टूडेंट्स, वो होगा आपके पास में red cotton bug. Red cotton bug इसका आपके पास में राइट आंसर होगा। और ये रेड कॉटन बग के बारे में देखो आपको मैं एक खास बात ये बता देना चाहता हूँ जो आपसे अक्सर एग्जाम्स में पूछी जाती है। ये क्या होता है रेड कॉटन बग? एक तरीके का वेक्टर होता है, ठीक है। वेक्टर किसका होता है? ये वेक्टर होता है बैक्टीरियम का। एक तरीके क्या होता है, एक तरीके का बैक्टीरियम का ये वेक्टर होता है। और ये बैक्टीरियम कौन सा होता है भाई? निमेटोप्सेरा गोसेपी। ये होता है निमेटोप्सेरा गोसेपी, ठीक है। ये आपको एग्जाम्स के अंदर पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कॉजल ऑर्गेनिज्म है जो कि क्या करता है, कॉटन लिंट के लिए रेस्पॉन्सिबल है। एक तो आपके पास में ये हो गया कि ये रेड कॉटन बग जो होता है क्या होता है भाई, इसका वेक्टर होता है, ठीक है। दूसरा क्या होता है, कॉजल ऑर्गेनिज्म कौन सा होता है, वेक्टर, ये होता है बैक्टीरियम होता है। और उस कॉजल ऑर्गेनिज्म का नाम क्या है हमारे पास में, ये है निमेटोप्सेरा गोसिपी है। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इस एक क्वेश्चन के अंदर आपके पास में जो कॉन्सेप्ट छुपा हुआ है वो ये है कि रेड कॉटन बग तो क्या है, इसका सिर्फ और सिर्फ वेक्टर है। जो एक्चुअल में कॉटन लिंट जो होता है जिसकी क्वालिटी खराब होती है वो कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से होती है भाई, निमेटोप्सेरा गोसिपी की वजह से होती है, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। देन इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे हम। देखो, bunchy top appearance in sugar cane is caused by which insect pest, ठीक है। अब देखो बंची टॉप का मतलब क्या होता है, बंची टॉप अपीयरेंस का क्या मतलब होता है कि जो भी प्लांट जो होता है, प्लांट का सबसे ऊपर वाला हिस्सा, ठीक है, प्लांट का सबसे ऊपर वाला हिस्सा क्या हो जाना, सूख करके मुरझा जाना या सूख करके क्या बन जाना, उसका गुच्छा बन जाना, वो क्या कहलाता है भाई, बंची टॉप अपीयरेंस कहलाता है, ठीक है। अब हम बात करें कि बंची टॉप अपीयरेंस है ये शुगर कैन में कौन से इंसेक्ट की वजह से आती है, ठीक है। शुगर कैन के अंदर जो बंची टॉप अपीयरेंस है ये किसकी वजह से आती है, तो देखेंगे ये आती है कि हम देखो सबसे पहले क्या देखेंगे इसके आ, एक एक ऑप्शन पे बात करते हैं। क्या है, सबसे पहला ऑप्शन है अर्ली शूट बोरर। देखिए अर्ली शूट बोरर क्या होता है, देखिए मैंने आपको जब शुगर केन पढ़ाया था तो उसके अंदर ये चीज़ मैंने पहले ही बता दी थी कि शुगर केन ही एक ऐसी क्रॉप है जिसमें सबसे ज़्यादा बोरर्स का अटैक देखा जाता है। अलग अलग तरीके के कई तरह के बोरर्स जो होते हैं जिसमें क्या होता है शुगर केन का अटैक उस पर देखा जाता है शुगर केन की क्रॉप पर। तो देखो पहला ऑप्शन है हमारे पास में अर्ली शूट बोरर, ठीक है। देन हम आगे चलते हैं, क्वेश्चन को पूरा पढ़ेंगे, बिना क्वेश्चन को पूरा पढ़े कभी भी आप आंसर मत दीजिएगा, ठीक है। देन इसके बाद हम बात करते हैं इंटरनोड बोरर। देखिए अर्ली शूट बोरर जो है इसका अटैक जो होता है वो कब आता है, अर्ली स्टेजेस के अंदर आता है, ठीक है, अर्ली स्टेजेस के अंदर आएगा, ठीक है। अर्ली स्टेजेस में आएगा ना तो क्या होगा कि ये बिल्कुल प्लांट के जो टॉप वाला हिस्सा है वहां पे क्या होता है, इसका जो लार्वी होता है, इसके लार्वी को क्या कहते हैं भाई, कैटरपिलर कहते हैं। Caterpillar feeds on.
upper portion of plant. देखो कॉन्सेप्ट आपका ये है, जो अर्ली शूट बोरर होता है ये अर्ली स्टेज में ही क्या करता है, इसका जो कैटरपिलर होता है प्लांट का जो ऊपर पोर्शन जो होता है उस पर फीड करना शुरू कर देता है। जबकि इंटरनोड पे ये इसका आंसर नहीं होगा, क्योंकि इंटरनोड तो दो सेट्स के बीच की जो दूरी जो होती है जहां पर नोड होती है वो होती है, ठीक है। देन स्टाक बोरर भी क्या नहीं होगा, इसका राइट आंसर नहीं होगा। देन गुरदासपुर बोरर जो भी है इसका राइट आंसर नहीं होगा। तो बंची टॉप अपीयरेंस जो है वो किसकी वजह से आएगी भाई, अर्ली शूट बोरर की वजह से आएगी। तो ये चीज आप क्या रखना, हमेशा ध्यान में रखना कि बंची टॉप अपीयरेंस जो है शुगर कैन में वो किसकी वजह से आती है, अर्ली शूट बोरर की वजह से आती है, ठीक है स्टूडेंट्स। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखिए, leaf curl disease in the chilli is transmitted by which insect pest. भाई देखो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है हाल ही के अंदर आईबीपीएस एएफओ, ये आईबीपीएस एएफओ का जो एग्जाम था 2021 में, ठीक है, उसके अंदर पूछा गया था ये, ठीक है। आईबीपीएस एएफओ के एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सेम का सेम क्वेश्चन वहां पर पूछा जा चुका है, जिसके अंदर आपको बताना है कि जो लीफ कर्ल डिजीज है, यानी कि जो लीफ कर्ल डिजीज है, पत्ती पत्ती जब मुड़ जाती है वो पत्तियां किसकी वजह से मुड़ जाती है चिली के अंदर, यानी जो मिर्च है, मिर्च के अंदर ये रोग कौन से कीट की वजह से आता है। तो देखो भाई हम देखेंगे, सबसे पहला क्या है इसमें ऑप्शन है थ्रिप टेबासाई। थ्रिप टेबासाई क्या होता है, चिली थ्रिप्स होता है। देन बी हमारे पास ऑप्शन क्या है, पायरिला परप्यूसिला। देखो पायरिला परप्यूसिला जो होता है ये स्टूडेंट्स क्या होता है, शुगर केन पायरिला होता है, ठीक है। तो ये तो आएगा ही नहीं ऑप्शन में, क्योंकि ये किसका पेस्ट है, शुगर केन का पेस्ट है। तो शुगर केन का पेस्ट होने की वजह से क्या नहीं होगा, इसका तो अटैक आएगा ही नहीं। बट ये क्या हुआ है, आपको ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है, तो ऑप्शन में दिया होने की वजह से क्या है, आपको इसको थोड़ा ढंग से पढ़ना है, क्यों दिया हुआ है। देखो ये शुगर केन पायरिला है, देन बेमसिया टेबेसाई क्या होती है भाई, ये होती है आपके पास में व्हाइट फ्लाई। बेमेसिया टेबेसाई क्या होती है, व्हाइट फ्लाई। और चौथा ऑप्शन आपको दिया हुआ है ऑल ऑफ दिस। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो इसका लीफ कर्ल डिजीज जो है चिली के अंदर किसकी वजह से ट्रांसमिट होती है, तो भाई इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा आपके पास में क्या है, बेमेसिया टेबेसाई। जो क्वेश्चन, जो देखिए काफी कंफ्यूजन था इस इस क्वेश्चन को लेकर स्टूडेंट्स के अंदर कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो थ्रिप्स होता है वो उसका परसिस्टेंस पेस्ट तो है, चिली का परसिस्टेंस पेस्ट कौन सा है, थ्रिप्स है, बट उसके अंदर जो लीफ कर्ल डिजीज जो होगी वो कौन ट्रांसमिट करता है भाई, वो करता है व्हाइट फ्लाई ट्रांसमिट करती है। तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन जो है आईबीपीएस एएफओ 2021 के अंदर पूछा जा चुका है। देन इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे हम।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है साइट ऑफ प्यूपेशन। देखो site of pupation of Axelestes atomosa. देखो सबसे पहले तो ये चीज ध्यान में रखनी है कि एक्सेलेस्टिस एटमोसा है क्या। देखो एक्सेलेस्टिस एटमोसा हमको यहाँ पे साइंटिफिक नेम दिया हुआ है। इसका कॉमन नेम जो होता है वो क्या होता है भाई, इसका जो कॉमन नेम होता है वो वो क्या होता है, देखो ये होता है आपके पास में प्लूम मोथ। ये क्या है, प्लूम मोथ होता है। अब देखो इसका प्यूपेशन कहाँ होता है, प्यूपेशन देखो कहाँ होगा, इसका राइट आंसर जाएगा आपके पास में बी, बी यानी कि क्या होगा, आउटसाइड द पोड। ठीक है, एक्सोलेस्टिस एटामोसा का साइंटिफिक नेम क्या है भाई, प्लूम मोथ है, और प्लूम मोथ का जो प्यूपेशन होता है वो कहाँ होता है, आउटसाइड द पोड होता है। ठीक है, ये चीज ध्यान में रखना। देन इसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, देखिए which one is the common insect pest of the soybean and groundnut. देखो भाई सोयाबीन और ग्राउंडनट का ऐसा कौन सा पेस्ट है जो दोनों ही क्रॉप में देखने के लिए मिलता है। ठीक है, ऐसा कौन सा इंसेक्ट पेस्ट है जो सोयाबीन में भी देखने के लिए मिलेगा और ग्राउंडनट में भी देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम एक एक क्वेश्चन को हम देखेंगे, एक एक ऑप्शन को ढंग से देखेंगे कि कौन कौन से ऑप्शन हमको दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन हमको दिया है एग्रोटिस इप्सिलोन। ठीक है, पहला ऑप्शन हमको क्या दिया हुआ है, एग्रोटिस इप्सिलोन दिया हुआ है। अब देखो एग्रोटिस इप्सिलोन को क्या कहा जाता है, ये होता है भाई कटवर्म। एग्रोटिस इप्सिलोन कौन सा इंसेक्ट होता है, ये होता है कटवर्म। ठीक है, हम बात करें किसकी, बी की, एप्रोएरेमिया मोडेसेला। ठीक है, एप्रोमिया मोडेसेला जो है क्या होता है, ये लीफ माइनर, ये क्या होता है, लीफ माइनर होता है। ठीक है, अगर हम बात करें किसकी, मारुका विट्राता, मारुका विट्राता क्या होता है भाई, ये होता है आपके पास में red gram pod borer, red gram spotted pod borer ही होता है। देखो इसका क्या होना चाहिए, सबसे पहले मैं आपको कॉमन नेम बता देता हूं ताकि आपको कभी कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, और ये एफिस क्रेसिवोरा क्या होता है, बीन एफिड। ठीक है, अब हमको ये पूछ रहा है कि ग्राउंडनट और सोयाबीन के अंदर से इनका कॉमन पेस्ट कौन सा है, कि दो जिनका अटैक क्या हो दोनों ही क्रॉप में देखने के लिए मिले, तो भाई इसका राइट आंसर जो होगा वो राइट आंसर आपका होगा बी। बी ये जो है एप्रोएरिमिया मोडेसेला जो है, ये एप्रोएरिमिया मोडेसेला क्या होता है, लीफ माइनर होता है, और लीफ माइनर क्या होता है, ये दोनों ही क्रॉप्स में देखने के लिए मिलता है। ये आपको ग्राउंडनट में भी देखने के लिए मिलेगा।
ठीक है, इसका अटैक ग्राउंडनट में भी आता है और किसमें आता है, सोयाबीन में भी आता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई, लीफ माइनर है एप्रोएरेमिया मोडेसेला, जिसका अटैक दोनों ही क्रॉप्स में देखने के लिए मिलता है। और ये जो क्वेश्चन के अंदर ये भी यही पूछ रहा है कि सोयाबीन और ग्राउंडनट में किसका अटैक आता है, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके पास में, बी हो जाएगा। इसी के साथ हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो देखते हैं, देखो इसमें है which one of the following pest cause onion needle. देखिए भाई यहाँ पर हमको सिम्टम देकर के क्वेश्चन पूछा हुआ है, ऑनियन निडल और silver shoot symptom in rice. तो देखिए आपको हर एक चीज का पता होना चाहिए कि सिल्वर शूट कंडीशन तो कब आएगी और ऑनियन शीट, देखिए ऑनियन निडल कंडीशन और जो सिल्वर शूट कंडीशन होती है ये आपको डायरेक्ट एग्जाम के अंदर इन कंडीशन का नाम देकर के पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से अनियन निडल और सिल्वर शूट सिम्टम जो है राइस में किस इंसेक्ट की वजह से देखने के लिए मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पर भी हमको क्या दिया हुआ है, साइंटिफिक नेम दिए हुए हैं। देखिए स्टूडेंट साइंटिफिक नेम्स की अपनी एक इंपॉर्टेंस है किसमें, एंटोमोलॉजी में। तो आपको कॉमन नेम, साइंटिफिक नेम, उसकी क्रॉप या होस्ट, फैमिली और ऑर्डर, ये पांच चीजें तो आपको बिल्कुल टिप्स पे याद रहनी ही चाहिए। ठीक है, तो देखो हम बात करते हैं, पहला ऑप्शन हमारे पास में क्या है, नेफोटेटिक्स निग्रोपिक्टस। ठीक है, नेफोटेटिक्स निग्रोपिक्टस है, देन है कोफोना स्पेक्टेरा, फिर है ओरिसलाई ओरेजी, फिर क्या है हाइड्रेलिया फिलिपियाना। तो देखो इसका जो राइट आंसर जाएगा वो क्या होगा आपके पास में, ओरसियोला ओराइजी। ये क्या होती है भाई, राइस मिस फ्लाई होती है, यहाँ हम इसको क्या बोलते थे, राइस गाल मिज। ठीक है, ये कौन सी आ, होता है भाई, राइस गाल मिज होता है ये, और कौन सा होता है, ओरसिलिया ओराइजी। ठीक है, तो ये क्या है हमारे पास है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्या है ये क्वेश्चन है, क्योंकि इसके अंदर आपको राइस के केस में डायरेक्ट एग्जाम में पूछते हैं कि अनियन नीडल और सिल्वर शूट जो सिम्टम है वो किस इंसेक्ट की वजह से आते हैं, वो आते हैं ओरसेलिया ओराइजी यानी कि राइस गाल मिस की वजह से आएंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, देन इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the half body of larva. Question ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि क्या होता है, मैंने आपको पहले बता दिया, हर एक चीज से आपको क्या हो सकता है वहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, भले ही चाहे से वो साइंटिफिक नेम देकर के क्वेश्चन पूछे, कॉमन नेम देकर के क्वेश्चन पूछे, उसका सिम्टम देकर के क्वेश्चन पूछे, या फिर इंसेक्ट की जो उसकी मॉर्फोलॉजी है वहां से क्वेश्चन पूछे, तो आपको सभी चीजों के लिए क्या रहना है, रेडी रहना है। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन हम ढंग से पढ़ेंगे, जिसके अंदर क्या पूछ रहा है क्वेश्चन के अंदर, the half body of larva. देखो लार्वा की आधी बॉडी, जो आधा शरीर है inside the pod and remaining half body outside the pod is the damaging symptom of which insect pest. तो देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि इस क्वेश्चन को अगर आप समझ जाते हैं तो उसमें आपको एक मोस्ट कॉन्सेप्ट समझने में आसानी होगी। तो देखो क्या होता है, अगर कोई पॉड है या फिर बॉल है, ठीक है, ये क्या हो गई, कॉटन की बॉल है, हम मान मानकर चलते क्या है, कॉटन की बॉल है।
या हम माने कि कोई पोड भी हो सकता है ये, ठीक है, ये ये क्या है, ये कोई पोड है, ठीक है। अब देखो होगा क्या इसके अंदर, कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कीजिए कि कोई इंसेक्ट है जिसका हेड तो कहाँ है, अंदर है, ठीक है, और उसकी बाकी की जो बॉडी है वो कहाँ है, बाहर की तरफ है, ठीक है। इसी में इसी तरीके से यहाँ पर भी हो सकता है हेड कहाँ है, अंदर की तरफ है, और बाकी की इसकी बॉडी कहाँ है भाई, बाहर की तरफ है। तो ये कौन से इंसेक्ट का डैमेज होता है भाई, ये क्या है, ये तो है पोड, ठीक है। ये कौन से इंसेक्ट का डैमेज हो सकता है, ये देखो इस तरीके का जो डैमेज होता है ना वो होता है आपके पास में हेलिकोवर्पा का, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा का क्या होता है यहाँ पर अटैक होता है ये, ठीक है, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा। अब देखो हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा की हम बात करते हैं, वो क्या होता है, इस तरीके का डैमेज देखने के लिए मिलता है। हम बात करें किसकी, option A spotted pod borer, जी नहीं, स्पॉटेड पॉड बोरर के अंदर क्या होता है, लार्वा पूरा का पूरा जो पॉड है या तो उसके अंदर ही जाकर के फीड करेगा या फिर जो उसका वेब बना करके फीड करता है वहां पर होगा उसका अटैक। अब नेक्स्ट हमारे पास में है ग्राम पॉड बोरर, जी बिल्कुल यही क्या है आपका राइट आंसर है, क्योंकि जो ग्राम पॉड बोरर होता है इसी का ही साइंटिफिक नेम क्या होता है भाई, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा होगा, ठीक है। तो इसका क्या होता है, हेड जो होता है वो तो पोड के या बॉल के अंदर होगा और बाकी की जो रिमेनिंग बॉडी होगी वो कहाँ होगी, उसके बाहर की तरफ होगी। और यही कॉन्सेप्ट है, यही क्या है, हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा का डैमेजिंग सिम्टम है, जिसको क्या कहते हैं, ग्राम पॉड बोरर भी कहा जाता है, ठीक है स्टूडेंट्स, आई बात समझ में। देन इसके बाद जो नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखो, passing of rope over the crop is done to the dislodge of the following pest. भाई बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कई बार एग्जाम के अंदर पूछे, पूछा जाता है कि फसल के ऊपर से रस्सी को फेरना या रस्सी चलाना, ठीक है, यानी कि उसके ऊपर से जो रस्सी होती है, रस्सी को ऊपर ऊपर से क्या करना, चलाना, वो कौन से पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो देखो रोप ओवर द क्रॉप, ठीक है, या पासिंग, हम माने देखो passing of the rope over the crop, देखो ये कौन से उसमें आती है, केस में आती है भाई, राइस के केस में। ये किसके केस में आती है, राइस के केस में हम ये टेक्निक काम में लेते हैं। इस टेक्निक का जो यूज है भाई किसको कंट्रोल करने के लिए काम में लेते हैं हम, ली आ, इसका जो कैसवम है, कैसवम को कंट्रोल करने के लिए टेक्निक जो है राइस में सबसे ज्यादा काम में ली जाती है। तो ये आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब भी आपसे कैसवम का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपसे हमेशा और हमेशा यही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि passing of rope over the crop is done to dislodge of which insect pest of rice की राइस के अंदर निम्न में से किस इंसेक्ट पेस्ट को गिराने के लिए या वहां से उसको कंट्रोल करने के लिए ये तकनीक काम में ली जाती है। तो वो किसके काम में ली जाती है भाई, केसवम के काम में ली जाती है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो केसवम जो है हो सकता है आपको यहाँ पे डायरेक्ट केसवम ना दे करके क्या दे दिया जाए, साइंटिफिक नेम भी आपको दिया जा सकता है, तो आपको क्या रखना है उसको भी ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इसके बाद हम जो नेक्स्ट चलते हैं आगे, देखो growing of non BT cotton. भाई देखो बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, ये आपके एग्जाम के कॉन्सेप्ट के हिसाब से बहुत ही बढ़िया प्रश्न है कि growing of non BT cotton surrounding the BT cotton is known as. देखो भाई क्या होता है, बीटी कॉटन के चारों तरफ, सपोज ये हमने क्या लगा रखा है यहाँ पर, ये लगा रखा है बीटी कॉटन, ठीक है, ये हमने क्या लगा रखा है, बीटी कॉटन लगा रखा है, और बीटी कॉटन के चारों तरफ क्या लगा दिया हमने, नॉन बीटी कॉटन। ठीक है, बीटी कॉटन लगा रखा है, बीटी कॉटन के चारों तरफ हमने क्या लगा दिया है भाई, नॉन बीटी कॉटन को ग्रो कर दिया है। तो ये कंडीशन क्या कहलाती है, ये कंडीशन क्या कहलाती है कि बीटी कॉटन के चारों तरफ नॉन बीटी कॉटन को आपने उगा दिया है, तो ये कंडीशन क्या कहलाती है? तो देखो इस कंडीशन को कहते हैं आपके पास में कॉटन रिफ्यूजिया। ठीक है, ये कंडीशन क्या कहलाती है, कॉटन रिफ्यूजिया। अब ये कॉटन रिफ्यूजिया को काम में क्यों ले, क्यों लिया जाता है, कॉटन रिफ्यूजिया को क्यों लगाते हैं भाई? देखो इसका एक रीजन है, to conserve, to conserve the natural enemies. ठीक है, to conserve the natural enemies, यानी जो नेचुरल एनिमीज होते हैं उनको कंजर्व करने के लिए, उनको बचाए रखने के लिए क्या लगाया जाता है, बीटी कॉटन के चारों तरफ नॉन बीटी कॉटन लगाया जाता है। ठीक है, आई बात समझ में? बहुत मोस्ट कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन है भाई, ये आपको पूछता है कि कॉटन रेफ्यूजिया क्या होता है। ठीक है, इसके बाद में देखो नेक्स्ट जो प्रश्न है, देखो double seed stage in cotton is due to attack of. भाई ये भी आपको बहुत अच्छा प्रश्न है जिसमें क्या पूछा गया है, डबल सीड कंडीशन। देखिए कॉटन के केस में बहुत ही अच्छा प्रश्न होता है, डबल सीड कंडीशन निम्नलिखित में से कौन से इंसेक्ट की वजह से आती है, कॉटन के अंदर निम्नलिखित में से किस इंसेक्ट की वजह से डबल सीड कंडीशन देखने के लिए मिलती है। तो देखो भाई इसके अंदर पहला ऑप्शन दिया हुआ है कॉटन पिंक स्टेम बोरर। ठीक है, देखो कॉटन आपको क्वेश्चन हमेशा ढंग से पढ़ना है, मैंने आपको हमेशा से एक ही बात बताई है कि क्वेश्चन आपको क्या पढ़ना है, हमेशा ढंग से पढ़ना है। पहला ऑप्शन क्या है, सिर्फ आप कॉटन पिंक देख करके ही ऑप्शन फॉलो मत कर देना। ठीक है, ये यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, ये यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, कॉटन पिंक स्टेम बोरर नहीं होगा कभी भी। क्वेश्चन अच्छे से पढ़िएगा, क्वेश्चन को ध्यान से ध्यान से पढ़िएगा। नेक्स्ट हमारे पास में क्वेश्चन क्या है, कॉटन पिंक बॉलवर्म। देखो भाई कॉटन पिंक बॉलवर्म है, ये क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, ये क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, इसका साइंटिफिक नेम होता है आपके पास में पेक्टिनोफेरा, पेक्टिनोफेरा गोसिपी क्या होता है, इसका साइंटिफिक नेम होता है, यानी कि पिंक बॉलवर्म, ठीक है। तो आपको क्या नहीं करना, ये cotton pink ball, cotton pink stem borer का क्या नहीं रखना, कभी भी ध्यान नहीं रखना है। अमेरिकन बॉलवर्म की वजह से भी क्या नहीं होती है, कंडीशन नहीं आती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा भाई, आपके पास में कॉटन पिंक बॉलवर्म होगा, ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है which one is the not a pest of, भाई ये नोट आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। ये नोट जो है, नोट भी कई बार प्रश्न में लिखा हुआ होता है जो कि हमको उस समय दिखाई नहीं देता है। स्टूडेंट्स मैं आपको एक चीज बता देना चाहता हूं कि नोट जो है, नोट को आपको कभी भी को छोड़ना नहीं है। नोट को जब भी आप क्वेश्चन पढ़े तो उसमें जो नोट लिखा है उसको ध्यान से पढ़िएगा, क्योंकि नोट नहीं दिखाई देता। बहुत बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट को घर पे आने के बाद में पता चलता है कि क्वेश्चन में नोट लिखा हुआ था। तो देखो निम्न में से कौन सा मस्टर्ड का पेस्ट नहीं है, ठीक है, तो कौन सा नहीं है भाई, देखो एथेलिया प्रोक्सिमा, ये एथेलिया प्रोक्सिमा तो क्या होता है भाई, मस्टर्ड साफलाई, ये क्या होता है, मस्टर्ड साफलाई होता है। देन उसके बाद में लिफिफिस एरिसिमी, लिफाफिस एरिसिमी जो है <coughs> सॉरी स्टूडेंट्स, लिफाफिस एरिसिमी जो क्या होता है वो होता है मस्टर्ड एफिड। लेफाफिस एरिसिमी क्या होता है, मस्टर्ड एफिड होता है, ठीक है। देन इसके बाद में क्या होता है, प्लूटेला जाइलोस्टेला, प्लूटेला जाइलोस्टेला क्या होता है, डायमंड बैक मोथ होता है, ठीक है। और डिक्लोडिस्पा आर्मिजेरा जो होगा, डिक्लोडिस्पा आर्मिजेरा क्या होता है, ये राइस हिस्पा होता है। देखो राइस हिस्पा है तो जाहिर सी बात है इसमें से कौन सा पेस्ट नहीं होगा, ये जो राइस हिस्पा है ये क्या नहीं होगा, कॉटन इसका मस्टर्ड का पेस्ट नहीं होगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा आपके पास में, डी। डी जो है वो कॉटन का मस्टर्ड का पेस्ट नहीं है, ये किसका पेस्ट है भाई, राइस का पेस्ट है। आई बात समझ में? ये जो क्वेश्चन के अंदर नोट लिखा हुआ होता है उसको आप जरूर पढ़िएगा, एग्जाम में वो नोट नहीं दिखाई देता है, स्टूडेंट गलती करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो क्वेश्चन में क्या था, which one is the not a pest of mustard, के निम्नलिखित में से कौन सा मस्टर्ड यानी कि सरसों का पेस्ट नहीं है, ठीक है। तो जो राइस हिस्पा है यानी डिक्लोडिस्पा आर्मिजेरा जो है वो क्या नहीं है, मस्टर्ड का इंसेक्ट पेस्ट नहीं है, तो ये चीज ध्यान में रखना। देन इसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है देखो site of the pupation of groundnut leaf miner, groundnut का जो लीफ माइनर होता है उसका प्यूपेशन कहाँ होता है? तो भाई देखिए एक चीज मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जितने भी लीफ माइनर होते हैं, लीफ माइनर कहाँ पर अटैक करते हैं भाई? लीफ के ऊपर अटैक करते हैं। तो इसका जो प्यूपेशन होगा, प्यूपेशन भी कहाँ होता है? हमेशा इनसाइड द लीफ टिश्यू। भाई देखो ये एक आपको इंपॉर्टेंट चीज है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कीजिए। ग्राउंडनट लीफ माइनर है, अटैक कहाँ होगा उसका? लीफ के ऊपर ही होगा, तो लीफ के ऊपर ही क्या हो जाएगा उसका प्यूपेशन हो जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या जाएगा हमारे पास में? इनसाइड द लीफ टिश्यूज। ठीक है स्टूडेंट्स, आई बात समझ में। देन इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो Trichogramma is a type of parasitoid. भाई देखिए ये भी आपके जो क्वेश्चन है ये अभी हाल ही के अंदर आरपीएससी एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर एंटो, ठीक है, 2022 के अंदर हाल ही के अंदर ये प्रश्न जो है पूछ लिया गया है, जिसके अंदर क्या पूछा गया है? Trichogramma is a type of parasitoid. ये जो ट्राइकोग्रामा है वो किस तरीके का पैरासिटॉइड है भाई? ये आपके पास में एग पैरासिटॉइड है। ये हाल ही के अंदर आरपीएससी RPSC ARO double ARO के एग्जाम के अंदर पूछा जा चुका क्वेश्चन है। तो ये चीज आप देखिए आरपीएससी के लेवल के पे ये क्वेश्चन क्या हो रहे हैं आपको पूछे गए हैं। तो ये क्वेश्चन आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, इंपॉर्टेंट है। देन इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखो the bollworm which close the entry holes. देखिए भाई बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। देखो क्या है, इसमें आपसे एक कंडीशन पूछी गई है कि ऐसा कौन सा बोलवर्म है जो क्या करता है, एंट्री होल को बंद कर देता है। एंट्री होल को बंद करने का क्या मतलब है कि भाई ये कॉटन की सपोज बॉल है, यहाँ पे कॉटन क्या है, कॉटन की बॉल प्लांट पर लगी हुई है, ठीक है। अब क्या करेगा ये बॉलवर्म जो है ये अंदर तो आ जाएगा, बॉल के अंदर आ जाएगा, बॉल के अंदर घुस जाएगा। देन उसके बाद में क्या कर लेगा, उस एंट्री होल को क्या कर देगा भाई, बंद कर देगा। यानी कि एंट्री होल को क्या कर देगा, क्लोज कर देगा। तो हमको बाहर से पता नहीं चलता है कि इसके अंदर क्या है, इंसेक्ट है, ठीक है। हमको जब हम कॉटन की बॉल को बाहर से देखेंगे तो हमको पता नहीं चलेगा कि उसमें क्या है, इंसेक्ट है। तो इस तरीके का जो डैमेजिंग सिम्टम होता है वो कौन से इंसेक्ट की वजह से आता है भाई? तो देखो हमारे पास में ऑप्शन क्या क्या दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन दिया हुआ हमको स्पॉटेड बॉलवर्म। देखो भाई स्पॉटेड बॉलवर्म जो होता है इसके केस में तो क्या होता है कि स्पॉटेड बॉलवर्म जब भी इसका अटैक आएगा तो लार्वा जो है वो एक्सक्रीटा वहां दिखेगा और इससे इन्फेक्टेड बॉल्स जो होंगे वो प्लांट पर से नीचे गिर जाएंगे। तो भाई ये एंट्री हॉल को क्लोज नहीं करता। जबकि हमको क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि एंट्री हॉल को क्लोज कौन कर देगा, तो इसमें पहला जो ऑप्शन है वो तो नहीं आएगा। देन इसके बाद में है पिंक स्टेम, पिंक स्टेम बोरर। देखिए भाई मैं आपको अब दोबारा से बता रहा हूं कि जब भी इस तरीके का प्रश्न आए तो आपको प्रश्न पूरा पढ़ना है। देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पिंक स्टेम बोरर, तो आप सिर्फ पिंक पढ़ करके यहाँ पे क्वेश्चन को टिक मत कर देना, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। पिंक स्टेम बोरर नहीं होता भाई।
पिंक स्टेम बोरर यहाँ पर क्वेश्चन का इसका आंसर नहीं होगा। क्या होगा? सी जो प्रश्न, सी जो ऑप्शन है जिसमें क्या लिखा हुआ है, पिंक बॉलवर्म। भाई पिंक बॉलवर्म जो है वही क्या करता है, एंट्री होल को क्लोज कर देता है। इसका जो है कौन सी कंडीशन आती है, इसकी वजह से कॉटन के अंदर डबल सीड कंडीशन भी देखने के लिए मिलती है। ठीक है, इसी की वजह से कौन सी कंडीशन देखने के लिए मिलती है भाई, डबल सीड कंडीशन भी देखने के लिए मिलती है। तो देखो कभी भी क्वेश्चन को आधा नहीं पढ़ना है, कभी भी क्वेश्चन जल्दबाजी में नहीं पढ़ना है, हमेशा ध्यान रखना है कि क्वेश्चन पूरा पढ़िए और उसके चारों ऑप्शन को भी आप अच्छे से पढ़िए, पूरा पढ़िए, ताकि इस तरीके की माइन्यूट मिस्टेक्स जो है वो नहीं हो। यानी कि आप सिर्फ क्वेश्चन का सिर्फ आधा हिस्सा ही पढ़े, पिंक आपने आगे तो पढ़ा ही नहीं कि स्टेम बोरर लिखा हो तो आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन उसका गलत हो जाएगा। ठीक है, ये पिंक बॉलवर्म है और इसी की वजह से कौन सी कंडीशन आती है भाई, डबल सीड कंडीशन भी कॉटन के अंदर देखी जाती है और यही क्या करता है, एंट्री होल को भी क्लोज कर देगा। तो ये कॉन्सेप्ट है, इसको समझने की कोशिश कीजिए, एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। देन इसके बाद में जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है क्या है, Pheromone traps are used to attract which stage of insect. भाई बहुत ही अच्छा प्रश्न है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि फेरोमोन क्या होते हैं। देखिए फेरोमोन क्या होते हैं, ये होते हैं इंसेक्ट केमिकल। ये कुछ ऐसे इंसेक्ट्स, इंसेक्ट की बॉडी से निकलने वाले कुछ ऐसे केमिकल होते हैं जो क्या करते हैं, किसी अपोजिट सेक्स को क्या करते हैं, अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, इंसेक्ट्स की बॉडी से निकलने वाले कुछ ऐसे केमिकल जो अदर यानी अपोजिट सेक्स को क्या करेंगे, खुद की तरफ अट्रैक्ट करते हैं, वो क्या कहलाता है भाई, फेरोमोन्स कहलाते हैं। ठीक है, अब क्या होता है कि ये जो फेरोमोन ट्रैप है, ये फेरोमोन जो है ये क्या करते हैं, सिंथेटिक हम फेरोमोन ट्रैप्स बनाते हैं। ठीक है, सिंथेटिक फेरोमोन ट्रैप को हम क्या करते हैं, बनाते हैं। अब जो सिंथेटिक फेरोमोन ट्रैप्स जो होंगे वो किसके लिए काम में लेते हैं हम, एडल्ट मेल को। कौन सी स्टेज को अट्रैक्ट करेंगे हम, कौन सी स्टेज को अट्रैक्ट करते हैं भाई, देखो एडल्ट मेल को करते हैं। और यही क्या है आपको एग्जाम के अंदर पूछा गया है, यही क्या है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। देन इसके बाद में हम हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखो भाई बहुत ही एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हम बात करें ICR, JRF, SRF, RPSC, AAO, AO के एग्जाम के अंदर यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाता है, जिसमें क्या लिखा हुआ है भाई, which one of the larval parasitoid. अब तक हमने कौन सा पैरासिटोइड पढ़ा है, एग पैरासिटोइड के बारे में अब तक हम पढ़ रहे थे। अब इसमें पूछा गया है कि which one is the larval parasitoid of rice gall midge. भाई देखो राइस गाल मिज जो होता है ओरसीलिया ओराइजी, ठीक है, उसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, ओरसीलिया ओराइजी। उसका लार्वल पैरासिटोइड यानी कि उसका नेचुरल एनिमी, यानी उसका नेचुरल एनिमी, या हम बात करें क्या, बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट।
बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट ये क्या है? इसका नेचुरल एनिमी भी है और क्या है भाई? बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट भी है किसका? राइस गाल मिस का। अब आपको ये बताना है कि ये कौन सा है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है। तो देखो इसका साइंटिफिक नेम जो होता है वो आपके पास में इसका ऑप्शन सी जाएगा। ये सी क्या होता है? प्लेटिगेस्टर ओराइजी। ठीक है, ये सी क्या होता है भाई? प्लेटिगेस्टर ओराइजी जो है क्या है इसका राइट आंसर है। ठीक है, कभी भी आपको all of this, none of this, both and B, both B and C, इस तरीके के जब भी जहां पर भी ऑप्शन आ जाए तो एक बार ध्यान से उसको देखिएगा, जल्दबाजी मत करिएगा, नहीं तो आपका क्वेश्चन रॉन्ग हो सकता है। स्टूडेंट्स इसके अंदर जो राइट आंसर जाएगा इसका जाएगा प्लेटिगे प्लेटिगेस्टर ओराइजी। देन इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देखेंगे। देखो Cryothinus lividipennis is a natural enemies of which insect pest of rice. भाई ये आपको बहुत ही अच्छा है क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हायर अगर हम एग्जाम्स की बात करते हैं, हायर अथॉरिटी के एग्जाम्स की बात करते हैं, जैसे कि आपका हो गया आरपीएससी, ठीक है, आरपीएससी हो गया, कोई भी स्टेट का पीएससी हो गया, या आईसीआर मान लो, या बीएचयू मान लो, तो वो सारे क्या करते हैं, हाई लेवल के प्रश्न पूछते हैं। हाई लेवल के प्रश्न जब भी पूछेंगे तो आपसे साइंटिफिक नेम देकर के ही प्रश्न पूछेंगे, या कोई कंडीशन देकर के प्रश्न पूछेंगे, या उसका जो भी डैमेजिंग सिम्टम है वो देकर के प्रश्न आपसे जरूर पूछेंगे। तो देखो क्रायोथिनस लिविडिपेनस जो है वो किसका नेचुरल एनिमी है? देखो क्रायोथिनस लिविडिपेनस जो होता है वो किसका नेचुरल एनिमी होता है भाई? ये होता है आपके पास में ब्राउन प्लांट हॉपर का। ठीक है, ये किसका नेचुरल एनिमी होता है भाई? ब्राउन प्लांट हॉपर का नेचुरल एनिमी होता है। और ये प्रश्न जो है आपसे बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और पूछा जाता है, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। हर एक प्रश्न जो आपके सामने आ रहा है वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं ये सारे प्रश्न आपको किसी ना किसी एग्जाम के अंदर जरूर देखने के लिए मिलते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हेनोस्प्लिएकाना विग्नेटोपंक्टाटा। देखिए नाम इसका थोड़ा सा बड़ा हो सकता है स्टूडेंट्स, लेकिन परेशान मत होइए नाम देख करके, क्योंकि नाम इसका बड़ा है लेकिन ये किसका पेस्ट है, इसको क्या बोलते हैं? इसका कॉमन नेम जो है वो है हड्डा बीटल। इसका कॉमन नेम क्या है भाई? हड्डा बीटल है। ठीक है, और हड्डा बीटल जो होता है वो कौन कौन सी क्रॉप में देखने के लिए मिलता है? तो देखिए इसका जो अटैक होगा वो पोटैटो पर आता है क्या? इसका अटैक पोटैटो पर आता है क्या भाई? बिल्कुल आता है। हड्डा बीटल का अटैक पोटैटो पर भी आता है, हड्डा बीटल का अटैक ब्रिंजल पर भी आता है। ब्रिंजल का क्या है, ये मेजर इंसेक्ट पेस्ट है, लेकिन हमको क्या दिया हुआ यहाँ पे option both A and B दिया हुआ है। इसका मतलब हमारा जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा भाई? जो हड्डा बीटल है उसका अटैक जो होगा वो दोनों ही क्रॉप पर देखने के लिए मिलता है, बोथ ए एंड बी। ठीक है, हेनोस्प्लेकाना विग्नेटोपंक्टाटा is a insect pest of which crop, तो ये कौन सी क्रॉप का होता है भाई? ए का, यानी पोटैटो का भी होता है और ब्रिंजल का भी होता है स्टूडेंट्स। तो देखिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम आपके सामने लेकर के आ रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि सारे के सारे क्वेश्चन जो है आप अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, और ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप हमारा जो Agri Power JAIPUR का जो ऑनलाइन कोचिंग ऐप है उसको जरूर डाउनलोड कीजिएगा।
आज की क्लास का हमारा जो लास्ट और फाइनल क्वेश्चन जो है वो देखिए वो क्या है, Which one is the recently reported from India as a alien insect pest? भाई देखो बहुत अच्छा प्रश्न है, हो सकता है आपसे एग्जाम के अंदर पूछ लिया जाए। देखो रिसेंटली रिपोर्टेड, अभी हाल ही के अंदर क्या हुआ था, 2018, हाल ही के अंदर 2018 के अंदर क्या हुआ था, एक इंसेक्ट पेस्ट आया था भारत में जिसको हमने क्या बोला था, फाल आर्मी वर्म। देखो क्या हुआ था, फाल आर्मी वर्म नाम का एक इंसेक्ट 2018 के अंदर इंडिया से, कहाँ से, कर्नाटका कर्नाटक जो स्टेट है, देखो which one is the recently reported from India, which insect pest is recently reported, तो 2018 में फाल आर्मी वर्म नाम का एक इंसेक्ट था जो कर्नाटका जो स्टेट है वहां से रिपोर्ट किया गया था। किसने इसको रिपोर्ट किया था भाई, ये किसके द्वारा रिपोर्ट किया गया था, शरण बसप्पा करके एक साइंटिस्ट हैं, ठीक है, शरण बसप्पा एक करके एक साइंटिस्ट है, इन्होंने क्या किया था, फर्स्ट टाइम पे इसको रिपोर्ट किया था। कौन सी क्रॉप पर से रिपोर्ट किया था भाई, मेज पर से, ठीक है, कौन सी क्रॉप पर से, मेज पर से किया था। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। अब आते हैं हम हमारे प्रश्न पे। देखिए ये आपको बेसिक चीजें हैं जो आपको पता होनी चाहिए, कोई भी आप प्रश्न पढ़े हैं तो उसका आपको बिल्कुल बेसिक पता होना चाहिए। अब हम पढ़ते हैं कि निम्न में से ऐसा कौन सा इंसेक्ट पेस्ट था जो भी हाल ही के अंदर इंडिया से रिपोर्ट किया गया था। तो भाई देखो स्पोडोप्टेरा लिटूरा, ये हमको यहाँ पे साइंटिफिक नेम दिया हुआ है। स्पोडोप्टेरा लिटूरा किसका साइंटिफिक नेम होता है भाई, ये होता है आपके पास में टोबैको कैटरपिलर। तो क्या टोबैको कैटरपिलर को इंडिया में 2018 में रिपोर्ट किया गया था क्या? जी नहीं, ये इसका सही आंसर नहीं है। स्पोडोप्टेरा एक्सिगुआ, ये क्या होता है, इंडिगो कैटरपिलर, ये क्या होता है, इंडिगो कैटरपिलर होता है, ठीक है। इंडिगो कैटरपिलर जो होता है ये भी इंडिया से रिपोर्ट नहीं किया गया था। देन हेलिकोवर्पा आर्मिजेरा जो है ये क्या होता है, ग्राम पॉड बोरर। ये क्या होता है, ग्राम पॉड बोरर, लेकिन इस ग्राम पॉड बोरर को भी क्या नहीं किया गया था, इंडिया से 2018 में रिपोर्ट नहीं किया गया था। नेक्स्ट हमारे पास में कौन सा आता है, स्पोडोप्टेरा फुर्गीपर्डा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा भाई, यही होगा। इसका साइन, इसका कॉमन नेम क्या होता है, फाल आर्मी वर्म।
यही क्या होता है आपके पास में? फाल आर्मी वर्म होता है और इसी को क्या कहा जाता है? स्पोडोप्टेरा फ्रूगिपर्डा। और यही क्या था 2018 के अंदर फाल आर्मी वर्म के नाम से सबसे पहले कर्नाटका स्टेट में क्या किया गया था, इसको रिपोर्ट किया गया था। कौन से किसके द्वारा किया गया था? शरण बसप्पा एक साइंटिस्ट है, उनके द्वारा किया गया था। कौन सी क्रॉप पर किया गया था? मेज के ऊपर किया गया था। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये हमारी आज के कुछ इंपॉर्टेंट, हमारी आज की इंपॉर्टेंट क्लास थी जिसको क्या किया गया है, हमारे हमने आज बिल्कुल कवर कर लिया है। इसके जो जितने भी इंसेक्ट पेस्ट थे उनको हमने कवर कर लिया है। उम्मीद करता हूँ मैं कि आपको आज ही क्लास के जितने भी क्वेश्चन हैं वो सबके सब आपको समझ में आए होंगे, उनके कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे और कितने इंपॉर्टेंट है वो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो भी हमने आपको बताया है। कौन कौन से एग्जाम में क्वेश्चन आपको यहाँ पे अब तक पूछे जा चुके हैं वो सारी चीज़ें हमने क्या करी है यहाँ पर डिस्कस कर ली है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you all of you.